हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे pregnancy test में अगर एक लाइन डार्क और दूसरी लाइन बहुत हल्की हो तो इसका क्या मतलब होता है, क्या ये प्रेगनेंसी है? तो pregnancy test में एक halki line आने के दो कारण होते हैं। पहला कारण ये होता है कि अगर किसी महिला ने pregnancy test को बहुत जल्दी कर लिया है, यानी कि पीरियड आने के एक या दो दिन पहले किया है, तो एक लाइन डार्क और एक लाइन हल्की आती है। दूसरा कारण ये होता है कि अगर महिला के शरीर में बीटा एचसीजी हार्मोन कम बना है तो भी pregnancy test करते वक्त एक लाइन डार्क और एक लाइन हल्की आएगी। क्या होता है beta HCG hormone? Beta HCG hormone का मतलब है human chorionic gonadotropin. HCG hormone pregnancy का पता लगाने और इसे बनाए रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके शरीर में बीटा एचसीजी हार्मोन बढ़ने लगता है। यह हार्मोन गर्भ में भ्रूण द्वारा रिलीज किया जाता है। जब भ्रूण बढ़ना शुरू होता है तो बीटा एचसीजी का लेवल धीरे धीरे बढ़ने लगता है। होम pregnancy test किट में सुबह की पहली यूरिन द्वारा इसी प्रेगनेंसी हार्मोन एचसीजी का पता लगाया जाता है, जिसमें टेस्ट के result positive या negative आते हैं। अगर कोई महिला पीरियड मिस होने के एक हफ्ते बाद pregnancy test करती है तो दोनों लाइन डार्क आएगी। इस हार्मोन की प्रेजेंस और एब्सेंस यह तय करती है कि आप प्रेग्नेंट है या नहीं। आपका positive या negative result HCG hormones पर आधारित होता है। इसके अलावा halki line आने का कारण भ्रूण में डिफेक्ट भी हो सकता है। इससे ये पता चलता है कि प्रेगनेंसी तो थी लेकिन वो स्ट्रांग नहीं थी। तो फ्रेंड्स, बस यही था मेरा आज का वीडियो। आई होपफुल मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।